छत्तीसगढ़ में विधानसभा और फिर लोकसभा चुनावों में मिली हार के बाद कांग्रेसी कार्यकर्ताओं की नाराजगी थमने का नाम नहीं ले रही है। अब कार्यकर्ता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष deepak baij के सामने भड़क गए। उन्होंने कहा कि पंद्रह साल हमने लाठी डंडे खाए, लेकिन पाँच साल हमारी सरकार में ही कोई पूछ परख नहीं हुई। कार्यकर्ताओं ने यहाँ तक कहा कि पाँच साल में पार्टी को बर्बाद कर दिया। दरअसल, नगरीय निकाय चुनाव की तैयारियों का जायजा लेने के लिए deepak baij शुक्रवार को धमतरी दौरे पर पहुँचे थे। यहाँ पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं के साथ हो रही बैठक में कार्यकर्ता भड़क गए। हंगामा करने पर deepak baij ने कार्यकर्ताओं को शांत बैठने कहा तो और भी कार्यकर्ता भड़क गए। तल्ख लहजे में जब उन्हें शांत बैठने को कहा गया तो कार्यकर्ताओं ने उनकी बात को काटते हुए कहा कि पाँच साल में बर्बाद कर दिया, अब क्यों शांत बैठे? कार्यकर्ताओं ने कहा, पाँच साल में कौन से कार्यकर्ताओं की पूछ परख हुई है बैज जी? कुछ भी नहीं हुआ सत्ता में। पंद्रह साल हमने लाठी डंडा खाए, फिर भी लगातार कार्यकर्ताओं का अपमान किया गया। पाँच साल में लोगों ने कांग्रेस को खत्म कर दिया। चालीस साल से हम कांग्रेस से जुड़े हैं। इस बीच एक कार्यकर्ता ने कहा कि अभी भी यहाँ सेटिंग से रेत खदान चल रही है। deepak baij के कई प्रयासों के बाद भी जब कांग्रेसी कार्यकर्ता शांत नहीं हुए, तब पीसीसी चीफ ने इन कार्यकर्ताओं को अलग से मिलने का आश्वासन दिया। बैज ने मंच से कहा कि कृपया आप लोग शांत रहिए, मैं आप लोगों से अलग से मुलाकात करूँगा।
मैं आप लोग को अलग से समय दिया दूँगा मैं।
पाँच मिनट मैं आप लोगों को अलग से समय दूँगा और आपकी बात सुनूँगा। इसके बाद कार्यकर्ता शांत हुए।